Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 14 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहां पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Who invented the world wide web? World wide web, world wide web का आविष्कार किसने किया? ऑप्शंस हैं John Backus, Donald Knuth, Charles Babbage या फिर टिम बर्नर्स ली। तो इजी क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। WinBex 2023 is a joint military exercise between India and which country? WinBex 2023 Bharat और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है, वियतनाम। आपको जानना चाहिए विनबैक्स 2023 है, ये फोर्थ एडिशन है जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का, जो कि भारत और वियतनाम के बीच होता है। इसके लिए इंडियन आर्म्ड फोर्सेस कंटिंजेंट, जो भारतीय आर्म्ड फोर्सेस हैं, इनका जो दल है वो हनोई वियतनाम पहुंच चुका है। आपको बता दें, इसमें इंडियन कंटिंजेंट जो पहुंचा है इसमें 39 personnel engineer regiment of Bengal engineer group के हैं, वहीं 6 पर्सनल आर्मी मेडिकल कॉर्प्स के हैं। जो ये एक्सरसाइज विनबैक्स है इसकी शुरुआत साल 2018 में हुई थी और पहला एडिशन जबलपुर मध्य प्रदेश में हुआ। आपको बता दें कि ये जो एक्सरसाइज है ये अल्टरनेटिवली होती रहती है, एक बार इंडिया में एक बार वियतनाम में। और जो लास्ट एडिशन था ये चंडी मंदिर मिलिट्री स्टेशन में हुआ था अगस्त 2022 में।
Union Home Minister Amit Shah chaired the twenty sixth meeting of the Eastern Zonal Council in which city? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की 26वीं बैठक की अध्यक्षता की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है पटना। आपको जाना चाहिए कि Union Home Minister and Minister of Cooperation Amit Shah, इन्होंने पटना बिहार में ईस्टर्न जोनल काउंसिल की ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग की अध्यक्षता की है। ईस्टर्न जोनल काउंसिल में बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल राज्य आते हैं। थोड़ा सा जोनल काउंसिल के बारे में जानेंगे। ये एक स्टैचुरी बॉडी होती है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं होती है, और इनको इस्टेब्लिश किया गया था एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा, यानी कि स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट ऑफ 1956। ये एक्ट कंट्री को पांच जोन में डिवाइड करता है, northern, central, eastern, western and southern. और इसके अलावा बाद में फिर नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल भी क्रिएट की गई एक अलग एक्ट के द्वारा, North Eastern Council Act of 1971 के द्वारा। तो ये जो पांच जोन में सब में अलग अलग राज्य आते हैं, तो ईस्टर्न जोन काउंसिल में बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल है, और इन जोनल काउंसिल की अध्यक्षता होम मिनिस्टर करते हैं। Which country won the twelfth edition of Admirals Cup? Admiral Cup का बारहवां संस्करण किस देश ने जीता है? सही आंसर ऑप्शन ए इटली है। आपको जाना चाहिए कि twelfth edition of Admirals Cup sailing regatta ये हाल ही में एटिकुलम बीच में हुआ है, जो कि इंडियन नेवल एकेडमी एजिमला को जो है होस्ट करता है। ठीक है, और टीम इटली ने इस एडमिरल कप 2023 को जीता है। टीम इंडिया इसमें रनर्स अप रही, वहीं team United Kingdom and team Germany third position पर रहे हैं। अगर हम बात करें इंडिविजुअल पोजीशन की मेंस कैटेगरी में, तो सीमैन गोरकुनोव पीटर रशिया के ये फर्स्ट पोजीशन पर रहे। और अगर हम individual position in women's category देखें तो लूसी बेल यूनाइटेड किंगडम की ये फर्स्ट पोजीशन पर रही है। When is the National Energy Conservation Day celebrated? राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है दिसंबर 14। आपको जाना चाहिए नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे ये हर साल 14 दिसंबर को मनाया जाता है। और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के तहत आने वाली ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी इस इस डे के सेलिब्रेशन के लिए नोडल नोडल एजेंसी है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने bureau of energy efficiency BEE को 1 मार्च 2002 में सेटअप किया था under the provisions of Energy Conservation Act 2001। Which institution has launched global methane reduction platform for development CH4T? किस संस्थान ने विकास के लिए global methane reduction platform launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा वर्ल्ड बैंक।
आपको जानना चाहिए कि मीथेन एमिशंस, अ, जो राइजिंग लेवल हो रहा है उसका, तो उससे काफ़ी थ्रेट है। तो इसी थ्रेट से बचने के लिए या निपटने के लिए वर्ल्ड बैंक ने कुछ प्लान्स अनाउंस की हैं। ये कंट्री लेड प्रोग्राम्स हैं और अगर इन प्रोग्राम्स को सही से अप्लाई किया गया तो 10 मिलियन टन्स ऑफ मीथेन में जो है रिडक्शन हम देखने के लिए मिलेगा। तो दो पार्टनरशिप प्लेटफॉर्म लॉन्च किए हैं। पहला है global methane reduction platform for development यानी कि सी एच फोर डी, ये फोकस करता है methane abatement in agriculture and waste. दूसरा है global flaring and methane reduction partnership G F M R, ये कंसंट्रेट करता है reducing methane leaks in the oil and gas sector. तो पहले वाला तो एग्रीकल्चर एंड वेस्ट से जो मीथेन आती है उसको कम करने के लिए है। दूसरा है जो ऑयल एंड गैस सेक्टर में जो मीथेन लीक हो जाती है उसको रिड्यूस करने से संबंधित। थोड़ा सा मीथेन के बारे में जानेंगे। जो मीथेन है ये टोटल जो global green house gas emission है उसमें नाइन्टी परसेंट, नाइनटीन परसेंट मीथेन रहते हैं। राइस प्रोडक्शन से मीथेन जो निकलती है एट परसेंट, लाइवलीहुड से thirty two percent, waste eighteen percent. ठीक है, तो इस तरह का शेयर रहता है, अ, जो all human driven methane emission है उसमें अलग-अलग फैक्टर्स का। मीथेन आपको जानना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा इसमें ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल होती है। Who has been honored with the National Award for Best Personality Empowerment of Differently Abled by President Draupadi Murmu? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा सर्वश्रेष्ठ व्यक्तित्व दिव्यांगों के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है प्रशांत अग्रवाल। आपको जानना चाहिए कि प्रशांत अग्रवाल जो कि प्रेसिडेंट है नारायण सेवा संस्थान के, इन्हें national award for best personality empowerment of differently abled से सम्मानित किया गया है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। Recognised for his outstanding contributions, Prashant Agarwal has led initiatives in establishing residential schools, vocational rehabilitation centers, and providing assistive devices for differently abled individuals. Which company has reduced its stake in HDFC Asset Management Company to 6.953% from 9.046%? किस कंपनी ने HDFC Asset Management Company में अपनी हिस्सेदारी नौ दशमलव जीरो चार छः प्रतिशत से घटाकर छः दशमलव नौ पाँच तीन प्रतिशत कर दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए LIC। आपको जानना चाहिए जो life insurance corporation of India है, इसने इन्फॉर्म किया है कि HDFC Asset Management Company Limited में इसके जो, अ, परसेंटेज शेयर होल्डिंग है वो nine point zero four six percent से घटकर अब six point nine five three percent हो गई है। एलआईसी की बात करें, अ, इसका जो आप मोटो समझ सकते हैं या इसका थीम जो है वो है योगक्षेमम वहाम्यहम। चेयरपर्सन सिद्धार्थ मोहंती हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं R Doraiswamy, M Jagannath, Tablesh Pandey and Satpal Bhanu.
अच्छा, एक और करंट अफेयर हम जानेंगे, इसी तरह का है, इंश्योरेंस से संबंधित ही, पर यह मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर से संबंधित है, महत्वपूर्ण करंट अफेयर है। देखिए, जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनकी कोई ग्रीवेंस होती है, कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका जल्दी निपटारा हो सके, इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने क्रेडिट इंश्योरेंस लॉन्च किया है, यानी कि सीआई। इसके अलावा पहले से ही इस एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी इंश्योरेंस अवेलेबल रहता है, बैंक गारंटी जिसे बोलते हैं, तो इसे बंद नहीं किया है बैंक गारंटी को, इसके साथ साथ क्रेडिट इंश्योरेंस भी लॉन्च किया है। तो याद रखिए किसके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के द्वारा। साथ ही आपको जाना चाहिए कि Acko general insurance and PhonePe, इन्होंने पार्टनरशिप की है to offer car and bike insurance products directly through the PhonePe platform. Air India and which private sector bank have entered credit card point conversion partnership. Air India और किस निजी क्षेत्र के बैंक ने क्रेडिट कार्ड पॉइंट रूपांतरण साझेदारी की है? सही answer option B Axis bank है। आपको जाना चाहिए Axis bank and Air India जो कि इंडिया की लीडिंग ग्लोबल एयरलाइन है, इन्होंने एक पार्टनरशिप की है जिसके, जिसके द्वारा Axis bank credit card customers अपने जो एक्सिस एज रिवार्ड पॉइंट्स हैं या फिर एज माइल्स हैं उनको Air India flying returns point में जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अच्छा, ये तो हमने पढ़ लिया है कोई जनरल इंश्योरेंस वाला ना, ये दो बार रिपीट हो गया, माफ़ कीजिएगा। Which bank has launched Nari Shakti savings account? किस बैंक ने नारी शक्ति बचत खाता लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा बैंक ऑफ इंडिया। देखिए, बैंक ऑफ इंडिया ने नारी शक्ति सेविंग्स अकाउंट लॉन्च किया है। जो भी महिलाएं हैं अट्ठारह या उससे ज़्यादा की, जो भी वीमेन है अट्ठारह या उससे ज़्यादा की, इंडिपेंडेंट सोर्स ऑफ इनकम के साथ, ठीक है, उनके लिए। Saving account offers enriched privilege and features embedded with personal accident insurance cover as high as rupees one crore. एक करोड़ रुपए का पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस प्रोवाइड करा रहे हैं और जो भी नारी शक्ति अकाउंट ओपन होगा तो हर एक अकाउंट ओपनिंग के साथ ही दस रुपये जो है सी एस आर फंड में डालेगा bank of India. Bank of India की बात करते हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, M D and C O Rajneesh Karnataka है, टैगलाइन है relationship beyond banking. Where has modern agriculture science technology centre been launched in India? Bharat में आधुनिक कृषि विज्ञान प्रौद्योगिकी केंद्र कहाँ लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी महाराष्ट्र है। आपको जाना चाहिए World Bank funded modern agriculture science technology centre for climate adapted agriculture and water management, इन्होंने Mahatma Phule agriculture university Rahuri in Ahmedabad Ahmednagar district Maharashtra में इसको लॉन्च किया गया है। जो modern agriculture science technology centre है इसे Mahatma Phule agriculture university Rahuri Ahmednagar district Maharashtra में लॉन्च किया गया है। साथ ही आपको जाना चाहिए department for promotion of industry and internal trade यानी कि डी पी आई आई टी, जो कि ministry of commerce and industry के तहत आता है, इसने वर्ल्ड बैंक के साथ कोलेबरेट किया है to improve India's logistic efficiency.
Which PSU signed a 200 million euro loan agreement with the German bank KfW to enhance the distribution infrastructure of discoms? किस पीएसयू ने डिस्कम्स के वितरण बुनियादी ढांचे को सुदृढ़ बनाने के लिए जर्मन बैंक KfW के साथ 200 मिलियन यूरो ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है आरईसी। देखिए आरईसी लिमिटेड इसने 200 million euro long loan agreement sign किया है जर्मन बैंक KfW के साथ to enhance the distribution infrastructure of discoms. जो डिस्कम्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो हैं, पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, तो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर है वो और अच्छा हो सके, इसके लिए साइन किया गया है ये एग्रीमेंट। और भारत, भारत सरकार ने हाल ही में रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम अभी लॉन्च की थी। तो इसके बारे में हम देखें आरडीएसएस यानी कि रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम, इसकी जो आउटले है, इसका जो बजट है वो 3,03,758 करोड़ रुपए का है 5 साल के लिए, यानी कि 2021-22 से 2025-26 तक के लिए। इस स्कीम का मकसद है जो भी aggregate technical and commercial losses हैं उनको 12 से 15% तक घटाया जाए। जो एवरेज कॉस्ट ऑफ सप्लाई है, एवरेज रेवेन्यू रियलाइज्ड कैप है, उसको जीरो किया जाए 2024-25 तक। साथ ही आपको जानना चाहिए एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक यानी कि AIIB और यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी कि UNDP, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है to strengthen collaboration in promoting sustainable infrastructure development and address development challenges in Asia and beyond. तो एशिया से संबंधित क्वेश्चन है ये। Where has the Prime Minister Narendra Modi inaugurated the first Indian art, architecture and design Biennale IAADB 2023? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले भारतीय कला, वास्तुकला और डिजाइन बिनाले 2023 का उद्घाटन कहाँ किया? सही आंसर ऑप्शन ए है रेड फोर्ट। देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने first Indian art, architecture and design biennale 2023 इसका उद्घाटन रेड फोर्ट न्यू दिल्ली में किया है। इस प्रोग्राम के दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने Atmanirbhar Bharat centre for design भी लॉन्च किया रेड फोर्ट पर ही, और स्टूडेंट बाइनाले समुन-, समुन्नति इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही उन्होंने कम्युनिटी स्टाम्प भी लॉन्च किया। Who launch the book नए भारत का सामवेद? नए भारत का सामवेद पुस्तक का विमोचन किसने किया? सही आंसर ऑप्शन सी है रामनाथ कोविंद। आपको जाना चाहिए former president of India Ramnath Kovind, इन्होंने नए भारत का सामवेद ये एक बुक लॉन्च की है न्यू दिल्ली में, और इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन संबंधी जितनी भी स्पीचेस हैं उनका कंपाइल किया, उनका कंपाइलेशन प्रोवाइड कराया गया है। अदर बुक्स देख लेते हैं जो न्यूज़ में रही। Shades of blue connecting the drops in India cities, इसे लिखा है हरिनी नागेंद्र एंड सीमा मुंडोली ने। Shaping the future a guide for systems leaders, इसे अरुण मायरा ने लिखा है। Which certification scheme was launched by the Ministry of Environment, Forest and Climate Change? पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा कौन सी प्रमाणन योजना शुरू की गई है? ये महत्वपूर्ण रहेगा कि नई स्कीम लॉन्च हुई है। सही आंसर ऑप्शन डी है Indian forest and wood certification scheme.
देखिए, Ministry of Environment, Forest and Climate Change, इन्होंने Indian Forest and Wood Certification Scheme launch की है। This National Forest Certification Scheme offers voluntary third party certification designed to promote sustainable forest management and agroforestry in the country. तो भारत में एग्रो फॉरेस्ट्री और सस्टेनेबल फॉरेस्ट मैनेजमेंट को प्रमोट करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई है। इस स्कीम में forest management certification, tree outside forest management certification और चेन ऑफ कस्टडी सर्टिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं। Indian Forest and Wood Certification Scheme can provide market incentives to various entities that adhere to responsible forest management and agroforestry practices in their operation. तो इंसेंटिव भी इसमें प्रोवाइड किया जाएगा। अच्छा, इस स्कीम को जो ओवरसी किया जाएगा वो Indian Forest and Wood Certification Council द्वारा किया जाएगा और जो Indian Institute of Forest Management है भोपाल में, वो इस स्कीम की ऑपरेटिंग एजेंसी रहेगी। ये स्टैटिक जीके के लिए भी महत्वपूर्ण है कि Indian Institute of Forest Management कहाँ पर है, भोपाल में। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, अलग अलग एग्जाम में, याद रखिएगा। Where did the Indian Army conduct the table top exercise T T X for women officers of ASEAN? भारतीय सेना ने आसियान की महिला अधिकारियों के लिए टेबल टॉप एक्सरसाइज कहाँ आयोजित की? सही answer option C, New Delhi. आपको जाना चाहिए कि जेंडर इंक्लूसिविटी को प्रमोट करने के लिए और जो विमेन मिलिट्री पर्सनल हैं पीस कीपिंग ऑपरेशंस में उनकी कैपेबिलिटी को इन्हेंस करने के लिए इंडियन आर्मी ने टेबल टॉप एक्सरसाइज TTX ये लॉन्च की है वुमेन ऑफिसर्स के लिए। कहाँ की वुमेन ऑफिसर्स? आसियान की, Association of South East Asian Nations की जो वुमेन ऑफिसर्स हैं उनके लिए। कहाँ पर? मानेकशॉ सेंटर न्यू दिल्ली में। This exercise is part of the ongoing efforts of Centre for United Nations Peacekeeping CUNPK to strengthen international cooperation and capacity building in peacekeeping missions with specific focus on empowering women in the field. जो ये CUNPK है, ये एक प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है इंडियन आर्मी का, जिसके तहत पीस कीपिंग ऑपरेशंस की ट्रेनिंग दी जाती है। The Ministry of Defence has signed a contract with which company for the acquisition of Digital Coast Guard project? रक्षा मंत्रालय ने डिजिटल कोस्ट गार्ड परियोजना के अधिग्रहण के लिए किस कंपनी के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है, TCIL। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है communications telecommunications consultants India limited की TCIL के साथ और टोटल कॉस्ट रही पाँच सौ अठासी दशमलव छः आठ करोड़ रुपए। किस लिए? For the acquisition of Digital Coast Guard project under the Buy Indian category. A pivotal initiative for the Indian Coast Guard, the DCG project will unfold a comprehensive narrative of technological progression encompassing the construction of an advanced data center. क्या क्या बनेगा इसमें? Advanced data center, robust disaster recovery data center, amplification of connectivity across ICG sites and the development of the ERP system.
Which bank was adjudged best private bank for education and training of private bankers Asia and private bank for growth strategy Asia at the Global Private Banking Awards 2023? Global Private Banking Awards 2023 में किस बैंक को निजी बैंकरों की शिक्षा और प्रशिक्षण के लिए सर्वश्रेष्ठ निजी बैंक एशिया और विकास रणनीति के लिए निजी बैंक एशिया चुना गया है? सही answer option C H D F C bank है। देखिए H D F C bank को ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड्स 2023 में best private bank for education and training of private bankers and private bank for growth strategy Asia चुना गया है। H D F C bank से संबंधित और Current Affairs देख लेते हैं जो हमने पिछले कुछ महीनों में देखे हैं। H D F C bank ने पेज ऐप कैंपेन लॉन्च किया है वाइड कंज्यूमर कनेक्शन के लिए। H D F C bank ने reserve bank innovation hub R B I H के साथ पार्टनरशिप की है और आई इनोवेट लॉन्च किया है जो कि एक नेशन वाइड इनिशिएटिव है, specifically design to champion fintechs focusing on differently abled persons. H D F C bank ने self service digital banking platform launch किया है expressway to deliver fast paperless banking for its customers. एक करंट अफेयर हम आईसीआईसीआई बैंक का भी यहीं देख लेते हैं। आईविस जो कि सब्सिडरी है मैगेलैनिक क्लाउड की, इसने हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक के साथ पार्टनरशिप की है for the distribution of cutting edge e surveillance services across its branches. तो ये सभी महत्वपूर्ण Current Affairs हैं H D F C bank संबंधित और लास्ट वाला आईसीआईसीआई बैंक से संबंधित। देखिए दो बैंक जब भी कोई इनिशिएटिव लॉन्च करते हैं तो एग्जाम में देखा गया कि पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इन दो बैंक पर आप खास नज़र रखा कीजिए, आईसीआईसीआई बैंक से भी पूछे जाते हैं और H D F C bank से भी। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Who is the title sponsor of Patna Pirates team of Pro Kabaddi League? Bihar government. How many pollutants are tracked under National Air Quality Index N A Q I? तो 8, P M ten, P M two point five, N O two, S O two, C O, O three, N H three and P B. National Air Quality Index N A Q I is prepared for how many A Q I categories? Answer is 6. Good, satisfactory, moderately polluted, poor, very poor and severe. Who did Bahujan Samaj Party President Mayawati name as her political successor? Akash Anand. The government of which state recently issued an order to set up a fact-check unit for checking authenticity of state government related information across media platforms? Answer is Tamil Nadu. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। How many global systemically important banks are there in 2023? Who has been appointed as the Speaker of the Telangana Legislative Assembly? Which airport has become India's first airport to wind up gadgets in tray security check system? Who formally declared the Khelo India Para Games 2023 open at the KD Jadhav Indoor Hall in New Delhi? In November, which state government signed an MOU with the National Dairy Development Board NDDB for the holistic development of the dairy sector of the state? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए।
साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.